Hello hello welcome back to Fantasy Geek fantasy preview for today's IPL game, जो कि है डबल हेडर का दूसरा मुकाबला between Mumbai Indians and Chennai Super Kings at the Wankhede Stadium. IPL में सबसे बड़ी राइवलरीज में से एक, दो सबसे सक्सेसफुल टीम्स। और वैसे मैंने मना किया था इस मैच का वीडियो में नहीं बनाऊंगा, बट बहुत सारे जो मतलब जो चार लोग वीडियो देखते हैं <laughs> उन चार लोगों की डीएम आई कि प्लीज इस मैच का वीडियो बना दो, क्योंकि पता नहीं उन्हें क्या मजा आता है ये मैच खेलने में। इवन दो मैं व्यूज के लिए वीडियो बिल्कुल नहीं बनाता, मेरे लिए हर एक राइवलरी उतनी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फैंटेसी में क्या है, जीतने पे उतने ही पैसे मिलते हैं और हारने पे उतने ही जाते हैं, चाहे दो बड़ी टीम्स खेलें या दो छोटी टीम्स खेलें। फिलहाल अब राइवलरी है तो बात कर लेते हैं हेड टू हेड की। ओवरऑल में ट्वेंटी सिक्सटीन से आगे एमआई और एट वानखेड़े सेवन फोर से। लेकिन वानखेड़े में जो हम बात बार बार बात करते हैं वो जो चेजिंग बायस है बहुत ही बड़ा है। पहले मैच में एक तो यहाँ पे अच्छा खासा स्विंग देखने को मिला था घास थी विकेट पे, फिर एमआई के समझ में आ गया था ये अगेंस्ट भी जा सकता है। अगले मैच में बिल्कुल पाटा विकेट था, बिल्कुल फ्लैट, और ऐसा लग रहा था कि लास्ट जो अंडर लाइट्स गेम की बात कर रहा हूँ, ऐसा लग रहा था कि कुछ चालीस पचास रन कम पड़ गए हैं आरसीबी के, जबकि वो ऑलमोस्ट वन नाइनटी नाइनटी फाइव बना दी उन्होंने, तब भी लग रहा था कि पचास रन कम बना है। इतना अच्छा विकेट वो था। लास्ट अगर पांच मैच की बात करें तो पांच में से चार सीएसके ने जीते हैं। Player of the match Pathirana, ये था चेपॉक में। वानखेड़े में जो मैच हुआ चेन्नई जीती सात विकेट से, Ravindra Jadeja player of the match. Wankhede में अगेन आखिरी मुकाबला मुंबई पांच विकेट से जीती, डैनियल सैम्स, जहां पे जो है लाइट चली गई थी अगर आपको याद हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम था और पहली बॉल में विकेट आ गया था और डीआरएस नहीं ले सकते थे इसलिए वो विकेट आया। डीवाई स्पोर्ट्स पाटिल चेन्नई तीन विकेट से जीती, मुकेश चौधरी चेन्नई बीस रन से जीती, ऋतुराज गायकवाड़ एट दुबई। तो वानखेड़े में आखिरी दो मुकाबले जिसने चेस किया है वो जीते हैं और इस मैच में मुझे नहीं लगता कि कुछ खास डिफरेंट होने वाला है। बहुत ही मैसिव बायस है चेजिंग का। लास्ट सीजन से अगर देखेंगे तो सात बार चेजिंग साइड जीती है, तीन बार बैटिंग फर्स्ट, जिसमें एक तो bat day game included, I think दो डे गेम होंगे uh, जी हाँ, जिसमें से एक अभी इस सीजन मुंबई ने जीता ही था bat first. Average first की वन नाइनटी फोर, बट आप मान के चलिए दो सौ दो सौ दस वाला विकेट था वो लास्ट वाला, और जितनी खराब ऐसे आरसीबी ने बॉलिंग की उसको और ज्यादा उन्होंने अच्छा बना दिया था। Team record at Wankhede 51 win फिलहाल मुंबई की 62% और सीएसके की 50%। अब सीधे बिना टाइम वेस्ट करते हुए प्रोबेबल प्लेइंग ट्वेल्व की बात कर लेते हैं। स्टार्टिंग विद एमआई, तो यहाँ पे कोई चेंज होना नहीं चाहिए। लास्ट मैच में हमने बात की थी श्रेयस गोपाल आपको या तो इस मैच में खेलते हुए देखेंगे अगले में, तो लास्ट में ही आ गए वो। और 2014 में पहली बॉल पे आउट किया था मैक्सवेल को, 2024 में भी पहली बॉल पे आउट किया मैक्सवेल को, तो उनका बहुत ही बढ़िया चल रहा है ten day ten years challenge.
एमआई के लिए और कोई चेंज होगा नहीं, तो Ishan Kishan, Rohit Sharma, Sky, Hardik, Tilak, Tim David, Romario Shepherd, Mohammad Nabi, Gerald Coetzee, Shreyas Gopal, Jasprit Bumrah, Akash Madhwal. Phase wise over की बात करें तो पावर प्ले में बुमराह दिखेंगे, गैरेट कोत्जिया, मडवाल और नबी। लास्ट मैच में नबी ने पहला ओवर किया था, वो थोड़ा आरसीबी की हिस्ट्री भी है अगेंस्ट स्पिन। मिडिल ओवर्स में श्रेयस गोपाल, रोमारियो, कोत्जिया, हार्दिक, मडवाल, नबी। हार्दिक ने ओवर किया जो हमने एक्सपेक्ट किया था कि सेम लाइनअप में ओवर करेंगे, बट उनकी वैल्यू मिडिल ओवर्स में बहुत ज्यादा नहीं है। वो आपको वैल्यू तब देंगे जब वो मोस्टली पावर प्ले में आए बॉलिंग करने। और लास्ट मैच में भी ऐसे कुछ लगे नहीं कि बहुत ज्यादा फिट हैं वो, या फिर वो उतने रिदम में, बॉलिंग रिदम में जैसे पहले मैच में लगे थे। पहले मैच में इनफैक्ट नहीं लगे थे मुझे ऑनेस्टली। डेथ में आपको बुमराह के दो दिखेंगे, गैरेट कोत्जिया आप क्योंकि पावर प्ले में डाल रहे हैं तो अब डेथ में एक ओवर कम हो गया उनका, तो अब आपको एक ओवर करते हुए दिखेंगे। आकाश मडवाल आ गए हैं जो कि डेथ का जो जिम्मा है लास्ट ईयर संभाल रहे जब बुमराह नहीं थे, और वो अब एक से दो ओवर आपको करते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच में सोलह से बीस के बीच में दो ओवर किए थे और आ, इनके ओवर पहले करा दिए गए, तो फिर आपके पास में रोमारियो का भी ऑप्शन है जो कि डेथ में बॉलिंग करते हैं, बट अगेन रन वो भी बहुत खाते हैं। सब्स्टिट्यूट बेंच लिस्ट की बात करते हैं तो आपके पास में ये सारे अब जो प्लेयर बचे हुए हैं सारे सब्स्टिट्यूट लिस्ट पे हैं। इसमें एक प्लेयर जो कि मैं रेकमेंड करूंगा, अंशुल कंबोज। अच्छी फॉर्म है, अच्छे पेस पे डालते हैं, अच्छी बॉल स्विंग कराते हैं, हार्ड लेंथ हिट करते हैं, तो जब भी खेलेंगे इन पर नजर रख लेना। सीएसके की बात करें तो किसी को नहीं पता, देखो चहर और पथराना की फिटनेस के बारे में अभी तक नहीं पता है। क्लोजर टू द गेम अगर पता चल जाएगा तो मैं आपको बता दूंगा, और वो इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि अब आपके पास प्रो मोड अवेलेबल होना dream11, यानी कि साढ़े छह बजे डेडलाइन, और एक्सपर्ट मोड ऑन Vision11 यानी सिक्स फोर्टी फाइव डेडलाइन। तो अगर आपके पास कुछ बड़ी न्यूज है तो आप एक्चुअली उसका बहुत फायदा उठा सकते हो। जैसे कुलदीप यादव, अगर इसको पता था कि कुलदीप यादव कोई स्टेडियम में था, उसने देख लिया था कुलदीप यादव को वहाँ करते हुए, तो पता चल गया था कि वो खेलने वाले हैं, तो बहुत वो मैसिव आपके लिए वो न्यूज होती है। आ, वैसे तो मेरे पास में एक दो प्लेयर्स का जो है मुझे लग रहा था कि पंजाब वाले मैच में भी, बट मैंने बोला नहीं कि जब तक मैं कंफर्म नहीं होऊंगा तब तक आप लोग पैसे लगा दो और फिर मुझे गालियाँ पड़ जाए, कोई मतलब नहीं है। बट फिलहाल के लिए ये लाइनअप होनी चाहिए। मैंने लास्ट इलेवन ही डाली है, अब इसमें आ सकते हैं पतिराना, इसमें आ सकते हैं Deepak Chahar, depending on the fitness. Phase wise over की बात करते हैं, पावर प्ले में आपको चहर अगर खेलेंगे तो ऑब्वियसली दिखेंगे दो से तीन ओवर करते हुए। तीक्षणा, देशपांडे और फिज यानी मुस्तफिजुर रहमान। मिडिल ओवर्स में ठाकुर, जडेजा और फिर ठाकुर को बैठना पड़ जाएगा अगर आ जाते हैं पथिराना तो ठाकुर वापस जाएंगे, बेंच पे बैठेंगे और समीर रिजवी की जगह आपके पास वो आ जाएंगे। मिडिल ओवर्स में ठाकुर, जडेजा, तीक्षणा और डारिल, और डेथ में आपको दिखेंगे देशपांडे के दो, फिज के दो और ठाकुर का एक, अगर सेम लाइनअप रहती है तो। लास्ट मैच में मैंने बात की थी कि देशपांडे बॉलिंग फर्स्ट करते हुए अब आपको डेथ में दो ओवर करते हुए देखेंगे और टॉप डिफरेंशियल होंगे, बट मैं खुद नहीं पिक कर पाया कर पाया क्योंकि ठाकुर भी खेल गए तो फिर आ, मेरा जो बायस था वो जिस फॉर्म में थे मैंने ठाकुर को पिक किया, बट देशपांडे ले गए, बट मुझे उसका कोई रिग्रेट है नहीं।
सेम लाइनअप में देशपांडे दो ओवर्स, और अगर पथिराना आ जाते हैं तो फिर देशपांडे आपको एक ही करते हुए दिखेंगे, फिर पथिराना आपको वन हंड्रेड परसेंट दो ओवर करेंगे डेथ में। सब्स्टिट्यूट बेंच लिस्ट पे ऐसा कोई प्लेयर नहीं है जो मैं रेकमेंड करूंगा कि आपको पिक करना चाहिए अगर खेलते हैं तो। अब बात कर लेते हैं हम एक एक प्लेयर के जितने घर से नंबर पचास हजार नंबर जो बना के लेके आया हूँ, स्टार्टिंग में ईशान किशन। मैचअप्स की बात कर लेते हैं तो सबके अगेंस्ट नंबर्स बढ़िया हैं। दीपक चहर एक डिसमिसल, एक अगेंस्ट रविंद्र जडेजा। I feel सबसे बड़े थ्रेट जो रहेंगे, क्योंकि अब बॉल स्विंग ज्यादा हो नहीं रही है यहाँ पे, लास्ट विकेट अगर रहा तो, अनलेस वो वैसा ही आर आर जैसा विकेट मिल जाए तो विकेट जरूर देख लेना, क्योंकि फिर सिलेक्शंस बहुत डिपेंड करेंगे। एक ही थ्रेट मुझे लगता है तीक्ष्णा हो सकते हैं, और वो भी अगर सेकेंड इनिंग्स में आएंगे तो ड्यू और भी ज्यादा हो जाएगी, तो, तो वो भी बहुत ज्यादा नहीं रहेंगे जो पहले दूसरे ओवर के बाद तक। फिर उसके बाद एट वानखेड़े अगर नंबर्स की बात करें कि छब्बीस का एवरेज है, छब्बीस का एवरेज हेड टू हेड में भी है, एक पचास जो कि आई है while chasing. Rohit Sharma at Wankhede हम हर मैच में बात करते हैं, हेड टू हेड में छब्बीस का एवरेज है। लास्ट अगर चार पांच इनिंग्स की बात करेंगे, सीएसके बुरी तरह फेल हुए हैं, बट वो लास्ट तीन चार सीजन से होते हुए आ रहे हैं, बट इस जिस फॉर्म में अभी रोहित शर्मा खेल रहे हैं कोई मैटर नहीं करते पुराने numbers. Rohit Sharma versus CSK bowlers तो मेजर थ्रेट आप बोल सकते हैं, अगर खेलते हैं with the new ball Deepak Chahar रह सकते हैं, जो भी uh, जिस फॉर्म में अब रोहित शर्मा है और दीपक चहर जो है यहाँ से लास्ट मैच जैसा विकेट रहा तो इतने स्विंग शायद ना मिले। डैरन मिशेल के अगेंस्ट एक है, तुषार देशपांडे के अगेंस्ट एक है, शार्दुल ठाकुर, सबके अगेंस्ट नंबर्स बढ़िया है। रविंद्र जडेजा के अगेंस्ट तीन डिसमिसल है और फिज के अगेंस्ट तीन है। ओडीआईज में इन्हें भी बहुत अच्छा खेला है, तो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा स्पेसिफिक थ्रेट है other than Deepak Chahar on a green surface. Surya Kumar Yadav at Wankhede सैंतीस का एवरेज है और हेड टू हेड ट्वेंटी थ्री का ये इनके one of the worst averages में से है इन आईपीएल, और उसका रीजन है अगली स्लाइड में आपको दिखेगा, वो है रविंद्र जडेजा। चार डिसमिसल आ चुके हैं इन टी ट्वेंटीज ओवरऑल, तीन आए हैं आईपीएल में, एक आया चैंपियंस लीग में जो कि अभी मेरा फेवरेट टूर्नामेंट है, विश जल्दी वापस आ जाए। एक अगेंस्ट दीपक चहर, तीक्ष्णा अगेंस्ट कोई डिसमिसल नहीं है, स्ट्राइक रेट वन फोर्टी थ्री, दो अगेंस्ट शार्दुल ठाकुर, वन अगेंस्ट मुस्तफिजुर रहमान, एक ही थ्रेट है। और लास्ट अगर आप एक दो साल में बात करें, सूर्य कुमार यादव को सबसे ज्यादा किसी बॉलिंग टाइप ने परेशान किया है वो है लेफ्ट आर्म स्पिन, और सबसे खराब स्ट्राइक रेट सूर्य का आईपीएल में किसी बॉलर के अगेंस्ट है वो भी रविंद्र जडेजा है। जॉइंट मोस्ट डिसमिसल वो भी आईपीएल में सबसे ज्यादा वो जडेजा के अगेंस्ट है, नरेन के अगेंस्ट भी तीन है, आई थिंक चहल के अगेंस्ट भी तीन है, तो ऐसे बहुत सारे प्लेयर्स इनके अगेंस्ट तीन तीन डिसमिसल है, but worst strike rate Jadeja के अगेंस्ट ही है। तिलक वर्मा एट वानखेड़े ट्वेंटी नाइन का एवरेज और हेड टू हेड में तीन इनिंग में एक सौ सात रन है, एक ही बार आउट हुए हैं, तीनों मैचेस में स्टार्ट्स मिली है उन्हें, बट स्ट्राइक रेट उतनी इंप्रेसिव नहीं रही है। और by the way coming back to Sky, last जो उन्होंने इनिंग खेली थी जो कि चिपॉक में थी अगेंस्ट सीएसके, उनके अगेंस्ट, उसमें बोल्ड किया था उन्होंने। तिलक वर्मा वर्सेस सीएसके बॉलर्स, तो सामने आपके पास रविंद्र जडेजा है, बस एक ही डिसमिसल, बाकी कुछ है नहीं बात करने को। Hardik Pandya head to head record छब्बीस का है, आठ विकेट्स भी पिक किए हैं, इसमें से सात बॉलिंग सेकंड करते हुए आए हैं। एट वानखेड़े पैंतीस विकेट्स हैं और बेहतर नंबर्स रहे हैं जब उन्होंने पहले बैटिंग की है, तीन पचास मारे हैं, और लास्ट दो साल में जब से जीटी के लिए खेल रहे हैं तब से बैट फर्स्ट करते हुए नंबर्स काफी बेहतर हैं। वर्सेस सीएसके बॉलर्स, तो मैचेस में आपको फिर से दिखेंगे रविंद्र जडेजा, दो डिसमिसल और इन इनका भी थोड़ा सा वो रहा है लेफ्ट आर्म स्पिन के अगेंस्ट रिसेंटली, एक टाइम पे बहुत अच्छा खेलते थे बट थोड़ा सा वह बच के खेलते हैं जहाँ पे थोड़ा सा चढ़ जाते हैं bowlers. One against Daryl Mitchell, one against Deepak Chahar, one against Theekshana, one against Pathirana, तो ज्यादा कुछ है नहीं बात करने को। टिम डेविड और वानखेड़े नंबर्स बहुत ही बढ़िया हैं और हेड टू हेड में मात्र सोलह का एवरेज है, लेकिन चार इनिंग है। वर्स्ट एवरेज तो है इनका, one of the worst, but चार इनिंग में तो क्या ही डालूंगा। मैचेस की बात करें तो two against Tushar Deshpande, two against Deepak Chahar, one against Shardul Thakur. तो हमारी शेफर्ड एट वानखेड़े, एनरिक नोकिया बताएंगे आपको ये रन कैसे पड़े, पच्चीस में सिक्सटी फाइव और सात ओवर्स में फिलहाल एक विकेट है। मैचेस की बात करें तो यहाँ कुछ है नहीं ज्यादा। गैर कुज्जे और वानखेड़े एक विकेट और चार विकेट, और थोड़ी डेथ में वैल्यू कम हो गई क्योंकि पावर प्ले में स्टार्ट कर रहे हैं। अगर फिर से उस ऑर्डर पे आ जाते हैं जिससे मुंबई ने स्टार्ट किया था कि हार्दिक पावर प्ले में स्टार्ट करते हैं, गैर कुज्जे डेथ में डालते हैं, तो फिर वैल्यू और बढ़ जाएगी। श्रेयस गोपाल एट वानखेड़े पच्चीस ओवर में तीन विकेट हैं और हेड टू हेड में है फिलहाल पांच, जिसमें से चार बॉलिंग फर्स्ट करते हुए आए हैं और बैटिंग एक भी कर लेते हैं, बैटिंग नंबर्स भी आपके सामने डाल दिए। मोहम्मद नबी वर्सेस रहमान, दो डिसमिसल वर्सेस तीक्ष्णा एक डिसमिसल, और आई वाज सरप्राइज की लास्ट मैच में ये खेले क्योंकि स्पिन का तो कोई काम था नहीं। मोहम्मद नबी एट वानखेड़े अठारह का एवरेज और चौदह ओवर्स में तीन विकेट है। जसप्रीत बुमराह एट वानखेड़े इक्यावन विकेट हो चुके हैं और हेड टू हेड में बारह है। ये छब्बीस का जो स्ट्राइक रेट है ये खराब नहीं है, बट इनका वर्स्ट है नहीं आईपीएल। ये उस लेवल के प्लेयर है कि छब्बीस खराब नंबर नहीं होता, आई मीन बहुत अच्छा भी नहीं है बट उतना खराब नहीं है कि वो वर्स्ट हो। आकाश मधवाल एट वानखेड़े बाईस ओवर में ग्यारह विकेट हो चुके हैं, फाइव एंड सिक्स डेथ में आपको फिर से बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। अब दो करेंगे एक। लास्ट मैच में आई थिंक थोड़े से अनलकी भी रहे थे क्योंकि वो थर्ड मैन पे एक ही जगह मारते रहे दिनेश कार्तिक, और उतनी खराब बॉलिंग थी नहीं वो जितने खराब शायद आपको फिगर से लगेगा। चलते हैं सीएसके पे, स्टार्टिंग विद गायकवाड़ एट वानखेड़े सत्ताईस का एवरेज है, दो पचास, दोनों बैट फर्स्ट करते हुए आए हैं। और लास्ट हम दो साल में बात करते हुए आ रहे हैं, लास्ट सीजन से भी अगर आप करेंगे तो बैट फर्स्ट करते हुए नंबर्स काफी बेहतर रहे और हेड टू हेड में थर्टी थ्री का एवरेज है, एक ही पचास मारी है against MI so far. Matchups किसी के अगेंस्ट कोई डिसमिसल नहीं है। आई थिंक एक जो थ्रेट रह सकते हैं, एक तो लेफ्ट आर्म पेसर है नहीं, जो हमने बहुत डिटेल में बात की थी, इस लाइनअप में लेफ्ट आर्म पेसर नहीं है। और दूसरा आई थिंक श्रेयस गोपाल भी एक थ्रेट हो सकते हैं जो कि थोड़ा ओवर एग्रेसिव खेलते हैं अगेंस्ट लेग स्पिनर्स कई बार। ऋतुराज गायकवाड़। अजिंक्य रहाणे एट वानखेड़े परफेक्ट कंडीशंस है इनके लिए, हमने बार बार बात की है अजिंक्य रहाणे उन कंडीशन से बहुत इंपॉर्टेंट है जहां पे अच्छा पेस हो, अच्छा बाउंस हो, स्लोनेस ना हो, सामने कोई क्वालिटी स्पिनर ना हो, हर एक बॉक्स टिक होता है। और लास्ट सीजन जब वानखेड़े में गए तब भी रन किए थे उन्होंने। नंबर्स की बात करें तो वानखेड़े में बत्तीस का एवरेज है और दो फिफ्टी वाइल चेजिंग और हेड टू हेड में भी थर्टी थ्री का एवरेज है जो कि डिसेंट नंबर्स रहे हैं, चार फिफ्टी वाइल चेजिंग आई है। मैचअप्स की बात करें तो किसी के अगेंस्ट कोई खराब नंबर्स आपको मिलेंगे नहीं। बुमराह को इनफैक्ट काफी अच्छा खेला है। Daryl Mitchell head to head record दो इनिंग्स में थर्टी थ्री और वो सक्सेस अभी तक आईपीएल में दिखी नहीं है। बुमराह के अगेंस्ट दो डिसमिसल है ग्यारह बॉल में, हालांकि उसके बाद बुमराह को इन्होंने काफी अच्छा खेला जब ओडीआई वर्ल्ड कप में खेले थे।
धर्मशाला में जो मुकाबला था, इनफैक्ट उसके बाद वहां पे भी था, वानखेड़े में भी काफी अच्छा खेले थे, एक बार तो डरा दिया था वैसे तो मैं। शिवम दुबे रिकॉर्ड वानखेड़े इक्कीस का एवरेज और हेड टू हेड में पच्चीस का। वानखेड़े में रिकॉर्ड खराब है, हेड टू हेड में खराब है, बुमराह के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड खराब है, आगे स्लाइड में दिख जाएगा आपको, जसप्रीत बुमराह के अगेंस्ट दो डिसमिसल है, बट फॉर्म इतनी ज्यादा अच्छी है कि डर तो लगता है ड्रॉप करने। Ravindra Jadeja head to head record सत्रह का एवरेज और बाईस विकेट पिक कर चुके हैं, प्लेयर ऑफ द मैच भी थे इसी वेन्यू पे अगेंस्ट इस साइड। और वानखेड़े में फिलहाल छब्बीस का एवरेज है, एक सिक्सटी टू नॉट आउट की इनिंग खेली थी और उन्नीस विकेट्स फिलहाल ये पिक कर चुके हैं इस वेन्यू पे। फिर तो बॉल बहुत ज्यादा वैल्यू नहीं है, बस इन टर्म्स ऑफ कंडीशंस अगर मैं बात करूं, बट बहुत सारे बैटर्स हैं जिन्होंने ना तो बहुत अच्छा लेफ्ट आर्म स्पिनर को खेला है या फिर इन्हें बहुत ज्यादा अच्छा uh, जो है नहीं खेला है, जिसमें ऑफकोर्स स्काई हैं, आप हार्दिक भी जोड़ सकते हैं। Ravindra Jadeja versus MI bowlers, तो नंबर्स आपके सामने है, बैटिंग वैल्यू डेफिनेटली है थोड़ी। M S Dhoni at Wankhede numbers आपके सामने हैं। फिर मैचेस की बात करें, तीन अगेंस्ट बुमराह आपको दिखेंगे वहां पे, one against Gopal and one against Hardik Pandya. Deepak Chahar at Wankhede अगर खेलते हैं तो नंबर्स आपके सामने हैं, नंबर्स बढ़िया रहे हैं क्योंकि यहाँ पे आपको न्यू बॉल बॉलर्स के लिए जरूर कुछ ना कुछ मिलता है। हालांकि लास्ट मैच में कुछ था नहीं ऐसा कुछ खास, क्योंकि बिल्कुल एकदम पाटा विकेट था, घास पूरी हटा दी गई थी। तेरह विकेट्स और हेड टू हेड में भी तेरह है, दस विकेट से बॉलिंग फर्स्ट करते हुए आए हैं और वानखेड़े में सेकंड इनिंग्स में इन्होंने विकेट्स पिक किए हैं। तुषार देशपांडे रिकॉर्ड वानखेड़े ग्यारह विकेट्स और इनका भी होम वेन्यू है, जस्ट लाइक शार्दुल ठाकुर मुंबई के लिए खेलते हैं ये भी। आठ विकेट्स बॉलिंग फर्स्ट और हेड टू हेड में सात ओवर्स में चार हैं और सेम बॉलिंग लाइनअप में वैल्यू बहुत है। पथिराना एट वानखेड़े दो, दो विकेट्स और हेड टू हेड में भी एक ही जो मैच खेला है, player of the match award, चार ओवर में तीन विकेट। तीक्षणा एट वानखेड़े ग्यारह ओवर्स में दो, दोनों बॉलिंग फर्स्ट करते हुए आए हैं और हेड टू हेड में ग्यारह ओवर्स में सिर्फ एक विकेट है। मुस्तफिजुर रहमान एट वानखेड़े ग्यारह विकेट्स इनके भी हैं, बहुत ही बेहतरीन स्ट्राइक रेट रही है ट्वेंटी थ्री की, मतलब अगर आप वेन्यू के अकॉर्डिंग देखें तो नौ विकेट्स और सात विकेट्स हेड टू हेड में भी हैं। शार्दुल ठाकुर एट वानखेड़े इनका घर है, यहाँ के डॉन है और पच्चीस विकेट्स यहाँ पे पिक कर चुके हैं, इसमें से सत्रह बॉलिंग सेकंड आए हैं और बहुत कम बॉलर्स आपको मिलेंगे जिनके नंबर्स यहाँ पे डिफेंड करते हुए अच्छे मिलेंगे आपको, और उनमें से एक है शार्दुल ठाकुर, जिसमें से हेड टू हेड के अंदर भी आपको वो दिखेगा इफेक्ट, दस विकेट में से आठ बॉलिंग सेकंड करते हुए आए। मैचअप्स आपके सामने है, ज्यादा कुछ है नहीं, नौ बॉल में सत्रह अगेंस्ट जसप्रीत बुमराह और इसी के साथ हो जाते हैं नंबर समाप्त। तब हम चलेंगे फाइंडिंग द फैंटेसी वैल्यू पे। स्टार्टिंग में ईशान किशन का लोवेस्ट एवरेज इन आईपीएल, पंजाब के बाद सीएसके अगेंस्ट ही है छब्बीस, एक के पचास अब तक मारी नौ इनिंग्स में। Threat I feel Deepak Chahar अगर बॉल स्विंग होता है तो, अदरवाइज महेश तीक्ष्णा वो भी स्टार्टिंग के दो ओवर्स में, अदरवाइज एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। सूर्य कुमार यादव की performance batting first batting second last match में बात की थी हमने, चेस करते हुए वाइस कैप्टन कर दिया था मैंने, परफेक्ट कॉम्बिनेशन था, लास्ट तीन चार मैचेस से तो सब बढ़िया जा रहा है। Touch wood touch wood touch wood, ऐसे नजर नहीं लगनी चाहिए, बोल लिख दो सब कमेंट में, नजर नहीं लगनी चाहिए। तो Surya Kumar Yadav last match vice captain और कैप्टन वाइस कैप्टन कॉम्बो में थे बुमराह और सूर्य कुमार यादव, इस मैच में भी बड़े बड़े ऑप्शन देंगे।
चेस करते हुए, बट उनका लोएस्ट एवरेज जो है वो अगेंस्ट सीएसके है, second lowest after Delhi Capitals. खास मैटर करता नहीं है, लेकिन जो मैटर करता है वो है रविंद्र जडेजा, उनके जो सामने आएंगे। चार डिसमिसल ओवरऑल टी ट्वेंटी में से हैं, तीन आईपीएल में आए हैं, एक आए चैंपियंस लीग में, चैंपियंस टी ट्वेंटी, और आखिरी जो इनिंग खेली थी जो थी चेपॉक में, वहां पे बोल्ड किया था जडेजा ने उनको। और उनकी सबसे खराब स्ट्राइक रेट आईपीएल में मिनिमम पच्चीस तीस बॉल कंसिडर करोगे आप तो सबसे खराब स्ट्राइक रेट जडेजा के अगेंस्ट ही है। और बाकी स्टेडियम की अगर बात करें तो छब्बीस का एवरेज है, लेकिन वानखेड़े में सूर्या दादा सूर्या दादा ट्वेंटी, वहां जहाँ पे ट्वेंटी सिक्स हो जाता है बाकी वेन्यूज पे, यहाँ पे फिफ्टी नाइन का एवरेज है सिंस लास्ट ईयर। और बहुत रन मारे इन्होंने। लास्ट सीजन पैटर्न रहा था एमआई का, वो चेज करते थे, दो सौ रन खाते थे और दो सौ रन बहुत इजीली चेज कर जाते थे thanks to Surya Kumar Yadav. बहुत मेजर कंट्रीब्यूशन, कैमरन ग्रीन का बहुत कंट्रीब्यूशन था लास्ट सीजन। तिलक वर्मा की लास्ट तीन इनिंग्स की, मतलब टोटल इनिंग्स की बात करें तो अगेंस्ट सीएसके 22, 34 not out and 51 not out. Strike rate जरूर कम रही है बट रन किए हैं। Gaikwad performance by bowler type तो हमने बहुत बात कर ली है हर मैच में, left arm pace, left arm pace, इस सीजन वो थ्रेट रहा है, बट इस मैच में तो है ही नहीं लेफ्ट आर्म पेसर कोई। uh, तीन इनिंग, पांच इनिंग में तीन बार आउट हुए लेफ्ट आर्म पेस के अगेंस्ट, दस का एवरेज है। हालांकि लास्ट मैच में भी रन कर दिए थे, फिफ्टी मार दी थी उन्होंने, जो कि मैंने ड्रॉप कर दिया था। तो अब चलते हैं कैप्टनसी पिक्स पे। बुमराह अभी भी बॉलिंग फर्स्ट करते हुए एक डिसेंट ऑप्शन रहेंगे, हालांकि जितना पाटा वो विकेट था तो बार बार वो जो है फाइफर तो आएगा नहीं, बट आप तब भी बैक करते हैं कि एक या दो विकेट तो बुमराह लेके जाएंगे ही जाएंगे, जिस फॉर्म में वो हैं, जिस तरीके से बॉलिंग कर रहे हैं, जिस फेज में वो आ रहे हैं, और बहुत सारे बैटर्स के अगेंस्ट नंबर्स भी अच्छे हैं। स्काई चेज करते हुए नंबर्स बहुत ही बेहतरीन रहे हैं। वानखेड़े में ऑफ कोर्स इनका सिक्का चलता है और एक ही थ्रेट है, मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा उसको सोच के आपको कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाना चाहिए, मैं तब भी बनाऊंगा ही। ईशान किशन, रोहित दोनों बहुत ही अच्छे ऑप्शन है। स्विंग अगर नहीं हो रही है, दीपक चहर नहीं खेल रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आपके पास आ, ऐसा कोई थ्रेट बचेगा कि आप इनको उसकी वजह से ना बनाएं। तो ईशान किशन कीपिंग वैल्यू, इसके अलावा अच्छी बैटिंग भी कर रहे हैं, थोड़ा ऑफकोर्स हाई रिस्क क्रिकेट खेल रहे हैं, बट बनता है, कोई रिस्क है नहीं वहां उसको ज्यादा। तो दोनों मेरे अकॉर्डिंग सेफ ऑप्शन है। तो टॉप थ्री आ गए हैं यहाँ पे सीधे मुंबई इंडियंस के, और चौथे में आपको मिलेंगे गायकवाड़ चेस करते हुए। हालांकि Gaikwad terms and condition attach बहुत ज्यादा सक्सेसफुल वाइल चेजिंग लास्ट एक दो सीजन में नहीं हुए हैं, तो ये कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे। अगर अब आपको है बिल्कुल खतरों का शौक और आप खेलते हैं एकदम grand league, mini grand league, तो आपके पास एक अच्छे और बिल्कुल डिफरेंशियल बहुत ज्यादा लोग नहीं ट्राई करेंगे, वो है अजिंक्य रहाणे। और सारे आपको बैटर्स ही देखेंगे क्योंकि बहुत ही पाटा विकेट था। Unless there is a drastic difference, जो ऐसा आरआर जैसा विकेट हो जाता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम, तो प्लीज लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाके आप चेक कर लीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। अदरवाइज वीडियो से पहले विदाउट लुकिंग the wicket ये मेरे ऑप्शन है और विकेट देखने के बाद हो सकता है कंप्लीटली डिफरेंट भी हो जाए। तो अगर आपको रिस्क लेना है तो रहाणे, और रहाणे परफेक्टली फिट होते हैं क्योंकि जो एक थ्योरी जो मैं पिछले साल से आपको बोलता आ रहा हूँ कि रहाणे के जितने रन आए, एक तो वो चपॉक में नहीं आए, चपॉक के बाहर आए हैं और वेरी गुड बैटिंग सर्फेसेस जिसमें वानखेड़े आप इंक्लूड कर सकते हैं, ईडन जो कि फ्लैट विकेट हो चुका है, वाइजैक में हमने वो सेम चीज देखी, वहां बहुत रन बने। ऐसे विकेट्स पे जहाँ पे अच्छा पेस पे बॉल आ रही है, अच्छे बाउंस आ रहा है और सामने क्वालिटी स्पिनर्स नहीं है, तो यहाँ पे सारे बॉक्सेस टिक हैं और एक्चुअली एक बहुत बढ़िया डिफरेंशियल भी है। तो क्या टीम में हम पिक कर पाएंगे? अभी बनाते हैं Vision11 की बेस्ट टीम बना लेते हैं, और अगर आप एक्सपर्ट मोड खेलना चाहते हैं तो वो भी खेल सकते हैं। अगर आपको कुछ धमाकेदार मिल जाता है कि यार ये तो आज किसी को नहीं पता है, जैसे आपको पता चल गया कि आज रोहित शर्मा, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव कोई नहीं खेलेगा, तो खेलो जाओ एक्सपर्ट मोड। तो विकेट सेक्शन में आपके पास बहुत ही स्ट्रेट ऑप्शन ईशान किशन और इकलौते कीपर होंगे मेरे पास। हार्दिक देसाई ऐड हो गए इन प्लेस ऑफ विष्णु विनोद, जो उनके रिप्लेसमेंट है। इनकेस अगर आप देख रहे हो ये कहाँ से आ गए हैं। बैटिंग सेक्शन में बात करें सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, ऋतुराज गायकवाड़ और रेचन रविंद्र टॉप थ्री दोनों साइड के, अदर देन अजिंक्य रहाणे भी पिक नहीं किया मैंने। शिवम दुबे पिक कर लिए मैंने। रिकॉर्ड अगेंस्ट एमआई खराब है, एट वानखेड़े खराब है, ये भी लोकल प्लेयर है मुंबई के, ये भी बहुत खेले हैं यहाँ पे, बट फॉर्म बहुत ही जबरदस्त है तो मैं नहीं ड्रॉप करूंगा। और अभी तो पता नहीं जिस मोड में खेल रहा हूँ, मुझे पर्सनली को देख के बहुत मजा आ रहा है। तिलक वर्मा अगेन चेस करते हुए आप जरूर पिक कर सकते हैं, बट गारंटी नहीं है तो किस ऑर्डर पे वो आ रहे हैं, कितने रन बचेंगे, थोड़ा रिस्क जरूर है। तो और अगर आपको बिल्कुल सेफ खेलना है तो फिर आप अजिंक्य रहाणे को भी ट्राई कर सकते हैं, चेज में तो और भी बेहतर ऑप्शन होंगे। लास्ट मैच में बाय द वे अगर आपने देखा हो, अजिंक्य रहाणे बैटिंग करने नहीं आए थे क्योंकि वो फील्ड के बाहर थे और वो एज पर रूल्स नहीं आ सकते थे, इसलिए डैरल मिशेल ऊपर आए। अब फुली फिट होंगे तो खेलेंगे, और खेलेंगे तो फिर वही आएंगे नंबर तीन पे यहाँ पे, और बाकी कोई है नहीं पिक करने के लिए। और सिक्स में रविंद्र जडेजा, हार्दिक पांड्या दो बहुत ही स्ट्रेट ऑप्शन है। हार्दिक पांड्या मैं अभी भी बोल रहा हूँ, मोहम्मद नबी जब तक खेल रहे हैं उनके चांसेस अच्छे खासे हैं बॉलिंग करने के, हो सकता है और ज्यादा करें। डैरल मिशेल आई थिंक एक अच्छे ऑप्शन है, उस बॉलिंग लाइनअप में बॉलिंग करने की जरूरत भी पड़ सकती है जो लास्ट मैच में भी खिलाई थी उन्होंने, uh, क्योंकि यहाँ पे स्पिन का कोई बहुत ज्यादा काम है नहीं। और फिर वो रेचन रविंद्र जो ओवर डाल के गए लास्ट मैच तो कंप्लीटली एकदम वो चेपॉक के टर्निंग सरफेस पे था। डैरल मिशेल के साथ बॉलिंग वैल्यू जरूर है और वो रन्स भी आके कर सकते हैं नीचे आके भी, क्योंकि बहुत ही पाटा विकेट था। तो एक ऑप्शन जो मैंने अभी यहाँ पे छोड़ा हुआ है वो डैरल मिशेल भी है। रोमारियो शेफर्ड एक ऑप्शन है, बट फिलहाल मेरी टीम में मुझे नहीं लगता मैं एडजस्ट कर पाऊंगा, बट खराब ऑप्शन नहीं है, इनके साथ वैल्यू है। अगर ये गलती से आ गए डेथ में, अगर पहले ओवर्स करा दिए हार्दिक ने बुमराह के, और जय के मडवाल के, और ये डेथ में आ गए तो फिर ये खाएंगे जैसे इन्होंने मारा था एनरिक नोकिया को, बट इनके केस में ये विकेट भी लेके जाएंगे जो एनरिक नोकिया नहीं लेके गए इनका। बॉलिंग सेक्शन में जसप्रीत बुमराह बहुत ही स्ट्रेट ऑप्शन, आप पथिराना आ जाते हैं तो पथिराना मेरी टीम में आ जाएंगे।
मुस्तफिजुर रहमान पहले बॉलिंग कर रहे हैं, वो मेरी टीम में आ जाएंगे। अगर एमआई पहले बॉलिंग कर रही है तो गैरेथ कुत्जिया और इवन आकाश मडवाल, तो ये दोनों आ जाएंगे या फिर दोनों में से कोई एक आ जाएगा। तो जितने बाकी के स्पॉट्स हैं वो totally on the basis of toss हैं और कैसा विकेट रहता है। अगर बहुत ही पाटा ही विकेट हो जाता है तो फिर आप तो एक बॉलर कम भी कर सकते हो, इवन फर्स्ट बॉलिंग टीम का भी। फिर आप एक्स्ट्रा और टॉप ऑर्डर प्लेयर्स रख सकते हो। और Tushar Deshpande again top differential रहेंगे बॉलिंग फर्स्ट, क्योंकि रन्स खाएंगे बट विकेट लेके जाएंगे और हमें चाहिए दो विकेट, चाहे आप सत्तर रन खा लो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे एक्चुअल में एनरिक नोकिया खाए थे उस दिन, तो मैं उस दिन किसी से बात ही कर रहा था इस बारे में कि क्यों फैंटेसी इतना डिफरेंट है, और मैं यही बोल रहा था कि हो सकता है ये तब तक खाए नहीं थे, हो सकता है सत्तर रन खा लें और दो विकेट ले जाएं, और मजाक मजाक में वो एक्चुअली खा गए और दो विकेट लेके गए थे। तो फैंटेसी का मजा यही है, इसलिए इतना डिफरेंट है क्रिकेट से। और अगर आपको मजा आया हो तो जरूर बताइएगा। और बहुत ज़्यादा मेहनत हो गई है, मैं दिन के पता नहीं कितने वीडियो कर चुका हूँ, पांच मैसेज चल रहे हैं मेरे दिमाग में भी। तो टेलीग्राम चैनल पे आ जाना और पिच देख लेना, मैं पिच से रिलेटेड जो भी इंसाइट्स होगी आपको दे दूंगा। आज के लिए इतना ही। और जाते जाते अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो यार क्यों नहीं कर रहे हो, कर जाओ। और वीडियो लाइक करने के पैसे लगेंगे नहीं तो वो भी कर दो। मिलते हैं हम नेक्स्ट रिव्यू में, आज के लिए इतना ही। और मंडे को रिव्यू आ जाएगा ऑन टाइम। आज दो वीडियो कर दिए मैंने। Yes, okay bye.